Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ पालक पनीर। और आप जो ये नान रोटी देख रहे हैं, इसकी रेसिपी मैंने लास्ट वीडियो में अपलोड किया। अगर आपको चेक करना है तो वहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पालक पनीर बनाना। तो पालक पनीर के लिए यहाँ पे मैंने पालक लिया, एक एक बंच पालक है, यानी कि ढाई सौ ग्राम पालक है। तो इसको मैंने वॉश करके रख लिया है पालक को। तब इसको उबाल लेंगे। तो उबालने के लिए यहाँ पर मैंने एक पतीले में पानी गर्म कर लिया है। तो जब पानी गर्म हो जाएगा तो इसको हमें दो से तीन मिनट तक उबालना है, ज़्यादा नहीं उबालें इसे। तो बस दो से तीन मिनट तक ऐसे ही उबाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पालक को उबाल लिया, आप देख सकते हैं इसकी क्वांटिटी कितनी कम हो गई है। तो बस इसको स्ट्रेन कर लेंगे, यानी कि इसका जो पानी एक्स्ट्रा है वो निकाल लेंगे और इसको एक बार ठंडे पानी से वॉश कर लेंगे ताकि ये गर्म की वजह से और पक ना जाए। तो बस इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो जब ठंडा हो जाएगा तो इसका पेस्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर पालक ठंडा हो गया है, तो अभी इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सी जार लिया है, तो इसमें जितने पालक थे उबले हुए वो डाल देंगे। और यहाँ पे मैंने थोड़े से अदरक के टुकड़े लिए हैं, पंद्रह से सोलह लहसुन लिया है और चार हरी मिर्च लिया है। इन सब का आप बाद में भी पेस्ट बना के यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पालक के साथ ही पेस्ट बनाएंगे थोड़ा सा टाइम सेविंग हो जाता है और अलग से इनको पकाना नहीं पड़ता, एक साथ ही हो जाता है। तो यहाँ पे जित लहसुन अदरक मिर्च को मैंने डाल दिया है पालक में। तो अभी इनका एक पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पेस्ट बना लिया। पेस्ट बनाते टाइम बिल्कुल भी इसमें पानी ऐड नहीं किया है। तो बस ये पेस्ट रेडी है पालक का। तो यहाँ पे मैंने पनीर लिया है, तो ये 200 ग्राम पनीर है। तो इनको क्यूब्स मैंने कट कर लिए हैं, आपको जैसा कट करना हो वैसा कट कर सकते हैं इनको। तब इनको हल्का सा फ्राई कर लेंगे, बस दो से तीन मिनट तक या फिर उससे भी कम फ्राई कर लेंगे। इनका कलर हमें चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा इनको फ्राई करना है दोनों साइड से। और मैंने इसमें ना ही तो हल्दी नमक कुछ भी ऐड नहीं किया है, ऐसे ही बस प्लेन फ्राई किया है। आप चाहे तो पनीर को ऐसे कच्चा भी रख सकते हैं, बिना फ्राई किए हुए भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सारे पनीर को फ्राई कर लिया है। तो अभी पालक पनीर के लिए मसाले बना लेते हैं। तो पनीर हमारा रेडी है इधर। तो मसाले के लिए यहाँ पे मैंने तेल गरम कर लिया है एक पैन में। तो जब तेल गरम हो जाएगा तो इसमें जीरा डाल देंगे। तो एक चम्मच जीरा लिया है, थोड़ा सा हींग डाल देंगे इसमें, और दो तेज़ पत्ता लिया है यहाँ पर, दो इलायची, हरी वाली इलायची, दो दालचीनी, थोड़े से टुकड़े दालचीनी के, चार से पाँच काली मिर्च और चार से पाँच यहाँ पे लौंग लिया है। आपके पास जो भी खड़े मसाले हैं आप उनका यूज़ कर सकते हैं। तो बस इनको हल्का सा हमें भूनना है, ज़्यादा नहीं जलाना है इनको। तो यहाँ पे सारे खड़े मसाले हो गए हैं। तो जब खड़े मसाले पक जाएंगे तो यहाँ पे प्याज डाल देंगे। तो एक बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। तो इसका कलर चेंज होने तक हमें इसको पकाना है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हमें पकाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। तो बस यहाँ पे प्याज हमारा रेडी है, ज़्यादा इसको जलाइए मत। तो प्याज हमारा पक गया है। तो जब प्याज हो जाएगा तो इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच जितना। तो बस इनको एक बार मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे मैं लाल मिर्च की पाउडर नहीं लिए हैं क्योंकि हरी मिर्च मैंने ज़्यादा लिया था। अगर आप हरी मिर्च कम ले रहे हैं तो लाल मिर्च यहीं पे ऐड कीजिए। तो इसके बाद यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ टमाटर लिया है। तो टमाटर को हमें सॉफ्ट होने तक इनको पकाना है। इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, एक से दो मिनट में बस ये पक जाते हैं। जब टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे तो बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे टमाटर को मैंने मिक्स कर लिया, टमाटर सॉफ्ट भी हो गए हैं। तो एक मिनट में ये हो गए थे। जब टमाटर हो जाएंगे तो बाकी के मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच धनिए का पाउडर लिया है, एक चम्मच Garam masala. तो इन दोनों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पे मैंने नमक लिया है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आपको कितना लेना है, कम या ज़्यादा। और यहाँ पे मैंने एक चम्मच कांदा लहसुन का मसाला लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो ये स्टेप स्किप कर सकते हैं। तो इन सबको मिक्स करने के बाद बस हमें एक मिनट तक इसको पकाना है। मसाले को ऐसे ही पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे मसाले पक गए थे, एक मिनट तक मैंने इसको पकाया था। तो अभी जब पक जाएंगे मसाले तो पालक का जो पेस्ट बना के रखा था वो डाल देंगे। तो मसाले के साथ इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं और इसे हमें लो फ्लेम पे एकदम चार से पाँच मिनट तक पकाना है। जितना इसको पकाएंगे उतना इसका टेस्ट अच्छा आएगा। तो मैंने इसको पाँच मिनट तक कंटिन्यू पकाया है। बस इसकी क्वांटिटी कम नहीं होती है, फिर कुछ भी चेंज नहीं होता है, ऐसे ही रहता है बस। तो बस मैंने इसको पाँच मिनट तक पकाया। तो जब पाँच मिनट हो जाएंगे तो अभी इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी लिया है। एक बार मिक्स कर लेते हैं। अगर पानी कम लगे तो और ऐड कर सकते हैं इसमें। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास और पानी इसमें डाला है। तो पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको कितना थिक या फिर कितना पतला चाहिए ये। तो मैंने यहाँ पे टोटल दो ग्लास पानी लिया है। तो अभी इसको हम मिक्स करके एक उबाल आने तक इसको पका लेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे ही एक उबाल आने तक इसको ढककर पका लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें उबाल आ गया है। बस इनको एक बार मिक्स कर देंगे। अगर आपको थोड़ा और थिक चाहिए तो एक बार थोड़ी सी देर के लिए और इनको पका लें। तो बस मुझे इतना ही रखना है इसका टेक्सचर। तो यहाँ पे उबाल आ गया है। तो अभी जो पनीर फ्राई करके रखे थे वो डाल देंगे इसमें।
तो पनीर को मिक्स करके इनको भी एक उबाल आने तक पका लेंगे पालक के साथ। तो पनीर को हल्के हाथों से ही मिक्स कीजिए, नहीं तो पनीर जो है टूट जाएगा। तो बस इनको मिक्स करके एक उबाल आने तक इनको पका लेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही पकाना है। तो अगर आपको थोड़ा और क्रीमी टेक्सचर चाहिए तो यहाँ पे आप वन फोर्थ कप फ्रेश क्रीम का यूज़ कर सकते हैं। तो जब पालक ऐड मिक्स किया था मसाले में उसी टाइम पे आप फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे फ्रेश क्रीम का यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पे पनीर हमारा रेडी है, इसमें उबाल आ गया है। तो बस अभी इसमें हमें कुछ नहीं ऐड करना है, गैस को बंद कर देते हैं और थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे।
तो यहाँ पर हमारा पनीर रेडी है सर्व करने के लिए। तो अगर आपको मेरी ये पालक पनीर की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए मेरे चैनल को।